और आई अब हम आपको एक ऐसे अस्पताल में लेकर चलते हैं जहां के रास्ते अपनी बधाली के लिए रो रहे हैं इतना पानी भरा हुआ है अस्पताल परिसर के अंदर कि इस पानी को निकालने के लिए साय दब भगवान को ही उतार लेना पड़ेगा बाकी तो कोई हल इसक स्वासकेंद्र है जहां पर देखा जा रहा है कि पंदरा दिन से पूरे इस्पताल परिसर में चारो तरफ पानी ही पानी भरा हुआ है जलनिकासी की कोई विवस्था है नहीं बात करें अगर तो एकोना कस्वे की तो पूरे एकोना कस्वे में अगर दस मिनट के लिए भी ब पहुत जाता है लेकिन एकवना में कुछ ऐसे सरकारी संस्थान है जहां पानी बिल्कुल जमा हुआ है एकवना सामदाइक स्वासकेंदर का हाल आप लोग देख लीजिए उधर पीछे महिला स्पताल है उसके बार डाग बंगला है वहां पर प्रात्मिक विद्याले है और एक को बताया कि इस पानी को निकालने के लिए भगवान को ही उतार लेना पड़ेगा क्योंकि देखा गया है इकवना में जहां पर नाला बना हुआ है वहां पर लोगों ने अवेद रूप से कपजा करके रखा हुआ है अतिकर्मण करके रखा हुआ है इसको जो है जिलादिका कपजा करके रखा हुआ है कि लोगों ने घर बना लिया है इनके वहां पर आवास बने हुए है इस जलनिकासिक की विवस्था को अगर सुधिर करना है अगर इस पानी को निकलवाना है यह देखिए इकवना स्पताल के पीछे पांच पिरान कबरिस्तान आप देख रहे हैं तीमारदार हैं स्वास्तकर्मी हैं डाक्टर हैं अधिकारी हैं नर्स हैं अम्बिलेंस कर्मी हैं और जितने भी लोग अस्पताल के हैं दूर दरास से सबसे बेस्ट अस्पताल है यह सबसे ज़्यादा मरीजों की सेवा करने वाला यह अस्पताल है यहां पर हर वक्त भीड लगी रहती है अमर्जनसी तक आज कोई नहीं पहुंच सकता ये हाल है इसके बारे में अगर सिकायत करें तो किस्से करें क्योंकि मेरे खाल से इस पानी को निकालने का कोई तरीका है ही नहीं अस्पताल के पीछे बड़े बड़े तालाब है वहां पानी भरा हुआ है उसके ब जो इकोना कस्बा है वो नीचा है और जो नाला बनाया गया है वो हाईवे पर बनाया गया है उच्छे बनाया गया है कहीं से भी पानी निकलने की बवस्ता नहीं है देखिए इंबिलेंस वगेरा सब यहीं खड़े हैं रात बिरात साब बिच्छों का भी खत्रा बना रहता है जो मरीज तिमारदार आ रहा है कि साइद उत्तर प्रदेश में इससे ज़्यादा खराब वेवस्था और कहीं नहीं दिखाई पड़ेगी कुछ मरीज तिमारदार है यह उससे बात करते हैं का इलाच कराने के लिए आई है उससे क्या पता था कि इस्पताल के अंदर जाने के लिए उसे इस तरीके से पानी में गंदे पानी में कपड़ा उठा करके चलना पड़ेगा और जो तारीफ उसने की हैं कि ऐसी वेवस्था साइद उत्तर प्रदेश में कहीं नहीं है सोचना चाहिए यहां के जिम्मेदारों को सोचना चाहिए जो लोग इस चीज के लिए जिम्मेदार हैं कि आखिरकार जल निकासी की विवस्था क्यों नहीं हो पा रही है सरकारी स्पताल में एक-एक महीने तक इस तरीके से पानी भरा रहता है लोग अपने घर से मरीजों को ले करके आते हैं और गंदे पानी में चल करके जाते हैं यहां पर मोटर साइकल खड़ा करने का भी विवस्था नहीं है जो मरीज तिमारदार बाहर से आ रहे हैं वो कह रहे हैं कि इससे अच्छा तो हमारा गाउं है सहर में आकर के कस्वे में आकर के ऐसी बवस्था जो देखी है साइद उत्तर परतेस में भी किसी भी अस्पताल में ऐसी बवस्था नहीं होगी यहाँ पर जलनिकासी के बारे में कभी किसी ने सोचा ही नहीं लगातार दो-तीन सालों से हम आपको निउज में दिखा रहे हैं कि अगर दो घंटे की भी विवरसात एकवना कस्वे में हो जाए तो पूरे एकवना कस्वे का ये हाल हो जाता है सबसे बड़ी बात तो ये है कि सस्पताल के चारो तरफ पानी भरा हुआ है उस तरफ आपको बता दें भाजपा विधायक का आवास है स्पताल के पीछे वहाँ पर चारो तरफ तालाब ही तालाब है दूसरे तरफ पाच पिरान दरगा है और इसके बाद पाच पिरान महला है वहाँ बर भी पानी ही पानी बरा हुआ है जो आगे का रास्ता है कोना बाजार का नाला तो बना हुआ है निलकिन नाला पटा हुआ है सब लोगों ने नाला पाड़ के रखा है अगर वो लोग अपना नाला खोल भी देंगे अगर वो अपना अतकर्मन हटा भी लें तब भी ये पानी किसी तरीके से बाहर नहीं निकाला जा सकता सबसे नीचे है ये कोना स्पताल बाकी सारी चीज़ें बहुत ही उचाई पर है समोटा मोटर लगा करके ही पानी को निकाला जा सकता है और इसके लिए बहुत ही जद्धो जहत करना पड़ेगा ये सोचना होगा यहां के जिम्मेदारों को कि आखिरकार इस जो इस वक्त ये जल परला इकोना में आप देख रहे हैं इसको कैसे बाहर निकाले दूसरी बात आपको बता दें कि जो हाइवे पर नाला बना हुआ है पहली बात तो इकोना में जितने भी गड़े तालाब है जिन में पानी भर जाया करते थे जब बरसात होती थी तो इकोना में एक है साउताल कुछ दिन पहले का माहौल आपको बता दे इससे पहले भी 10 साल पहले जब इकमा में बरसाठ हो जाती थी तो बरसाठ का जो पानी है वो किसी तरीके से यहाँ वहां किसी तालाब बें सरचित हो जाता था आज कल देखा जा रहा है कि तालाब की जबीनों पर लोगों ने कबजा करके घर बनवा लिया है जो नाला बनवाया गया है नगर पंचायत की तरफ से या दिहात इलाके में वहाँ पर आपको ये देखे ये भाई साब बहुत ही ज़्यादा गुस्से में हैं ये कह रहे हैं कि इस तरीकी की वेवस्ता हमने उत्तर प वेवस्ता हमारे गाउं में है गाउं में इनके एक बुंद पानी नहीं रुकता है लेकिन सहर में जहां पर इतने संसाधन हैं मसीरे हैं नाला बना हुआ है नगर पंचायत है वहाँ पर अगर इस तरीके से पानी भरा रहे तो सोचने वाली बात है अभी एकवना पानी भरा रहता है वहाँ में चारे परिसान रहते हैं उनके घरों में गंदा पानी भरा हुआ है मोटर लगा करके हर साल वो पानी निकालने का कोशिस करते हैं एकवना बाइपास पर जब ये बड़े बाले नाले में पानी जाता है तो एकवना बाइपास के बगल में भी जाता घर बन गए हैं वहाँ पर बिद्याले हैं कई सारे अब उन बिद्यालों में पानी भर गया है यानि कहने का मतलब यह जो नाला बना है हाइवे पर इसमें पानी अगर इसके अंदर डाला जाए पाइप से या मोटर लगा करके तो यह नाला भी कहीं न कहीं पटा हुआ है इसके कारण देखा जा रहा है कि कोना बाइपास पर चारों तरफ लोगों के घरों में पानी भरा हुआ है साउटाल है वो पूरी तरीके से भर चुका है और जगजीत इंटर कालेज के पास आपको बता दें जहां पर तिराहा है एक रास्ता एकोना की तरफ आता है एकोना बाइपास पिटोल पम की तरफ चला जाता है वहां पर भी एक गड़ा बना हुआ था उसमें भी पानी भरा हुआ है चारों तरफ आपको पानी ही पानी नजर आएगा यहां इस अस्पताल के जो डाक्टर साहब है मों कुछ बोलने को तयार नहीं है जनता बोल रही है जनता इसमें पिस रही है मरीज और तीमारदार परिसान हो रहे हैं अम्बलेंस कर्मी परिसान हो रहे हैं सारे लोग परिसान है अब देखिए आप बरसात होकर के चली गई जब से पहला बरसात हुआ है तब से यहां एकोना स्पताल का यह हाल है ये इसको जो है हमारे यहां सरावस्ती के जो जिलादिकारी है जै कुमार दिर्वेदी उनको इस मामले को सग्यान में लेना चाहिए और कोई ऐसी वेवस्था करानी चाहिए कि इसका पानी निकले मेरे तो खुछ समझ में नहीं रहा है इसका पानी निकलेगा तो अखेज जाएगा कहाँ पीछे पाचपिरान दरगा है कबरिस्तान के बगल में वो पूरा का पूरा भरा हुआ है अस्पताल के पीछे उधर विधाय का आवास की तरफ जो पाचपिरान महला है उधर पूरा का पूरा पानी वरा हुआ है उधर विधाय का आवास के पीछे पूरा पानी वरा हुआ है इधर एकोना कस्बा है जहां पर नाला बगएरा है नाला बगएरा पटा हुआ है और आपको बता दें कि बहुत सारे लोगों ने अत्करमण करके रखा हुआ है नाले के उपर दिर्माड करा लिया है, ऐसे लोगों पर सक्त से सक्त कारवाई करनी चाहिए, कहीं न कहीं यही लोग जिम्मेदार हैं, जिन्होंने जो नाला है, जो गड़ा है, जो तालाब है, उसको पाट करके उस पर अपना आवास बना लिया है, यही वज़े है कि आज इक इकोना में तो इकोना थाना सीयो आफिस महिला स्पताल और उसके पीछे प्रात्मिक विद्याले है और डाग बंगला है और भी कई सब्सक्राइब सरकारी संस्थान है जब वहां पर पानी बरा हुआ है यह स्पताल है स्पताल का नजारा आप देखी रहें देखिए दिव्यांग महिला जो है जा रही है बैट करके उसको क्या पता था कि एस्पताल पहुंचते ही उसे ताला आप जैसन नजारा दिखाई पड़ेगा तो आज लोग आते हैं बीमारी सही कराने आते हैं और भी बीमार हो जाते हैं और भी मार हो जाते हैं पानी का सुधा नहीं है तीने का पूरा विल्डिंग चूरा है टपटपर बैटने को यह जगे नहीं है नहीं है तो गराम परदान चेर्मेन गराम परदान चेर्मेन भी तक प्रॉबी आये सेजिए सारे आये से अपनी बना हुआ है, अबुलाइ को यह हुए है प्रॉघ प्रॉड़ कोनày के भाउजू जह भी है तुम्हा रही है का लिगेज। कर दो कर दो कर दो अप्राफ्स सोप्स जखाय पही नभी सिर्टीज तरकार का पुखाय कोई ते लाएं जब रखाय की ते लाएं कि रीकिल्टीज पमडूरा रहे लो ऐ। काल बाए बाएं अजली निद्साइग जडत्राम झाल, या राच ? ठीbas अचान के जिसारी मल कौ hyd 1 स्व RIGHT में, झाल, इन्हेंत जाल, जब हम्या ! जडने त swornबने के राचा के घρά संगा, प्राइबान चैटास्ट आप हम वेगा समय के जिए। से कुरीघी सरी ऑारिएर झाथभाम जलो हम भी प्राइब से का दिर दो जाएबा शज़ लिए जिए प्राइबान चारीचप प्राइब अबास्ट लिए। झाल झाल